बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आज मैंने बनाया है chicken brown qorma, जो कि बहुत ही अच्छा, बहुत ही मज़ेदार बना है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग इसको ट्राई कीजिए, करेंगे तो बहुत तारीफ़ होगी आपकी, <laughs> जैसे मेरी हुई थी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और चलें जी इंग्रेडिएंट्स नोट कर लें। सबसे पहले मैंने प्याज तल के रख ली थी, तीन प्याज कट किए थे, इनको तल फ्राई कर लिया था। टमाटर दो लिए, हरी मिर्चें पाँच से छः, एक वन के जी चिकन इसको साफ़ कर लिया था धो के। ये नमक, हल्दी, काली मिर्च, सुरख मिर्च, गरम मसाला, ये सारे मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। टमाटर दो, ये चीज़ें एक दफ़ा फिर से देख लें। सबसे पहले प्याज जिसमें मैंने फ्राई किया था वही आयल हम लेंगे, उसी में मैंने चिकन फ्राई कर लिया है। चिकन को तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। उसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद टमाटर को इतना इनको भून लेंगे दोबारा से, ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएं। ये देखिए टमाटर इधर सॉफ्ट हो चुके हैं, चिकन भी अच्छे से भून गए हैं। अब लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और बाकी सारे मसाले डाल देंगे इसके साथ ही, और इनको अच्छे से भून लेंगे। दही डाला है मैंने, दही को थोड़ा सा बीट करके डालेंगे और भून लेंगे। तकरीबन इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए अब हम भूनेंगे। ये बनाना बहुत ही इजी है और बहुत जल्दी बन जाता है। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं इसको भूनते हुए। दही का पानी भी खुश्क हो गया है। अब हमने जो प्याज लिए थे उनको, उनका पेस्ट बना लिया था थोड़ा सा पानी डाल के, वो हमने शामिल कर दिया और थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वही इसमें डाल देना है और ऊपर से कवर कर देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। ये देखें पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और korma, brown qorma हमारा रेडी हो चुका है। ये देख सकते हैं आप। इसके ऊपर से हरी मिर्चें काट के डाल देंगे।
ये बहुत इजी रेसिपी है और चिकन अंदर से बड़ी अच्छी तरह कुक भी हो जाता है। ये देखिए मैंने डिश आउट कर लिए हैं। हमारा chicken brown qorma बहुत मज़ेदार बना था। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप नेक्स्ट जो भी वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बताएं। नेक्स्ट वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।